हेलो फ्रेंड्स, मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल द SCIENCE_COMRADE में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आप सभी के कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं और आज उसी सीरीज यानी comrade बैच में मैं आपके लिए लाया हूं some basic concept of chemistry. अब यहां से एक से दो लेक्चर और रह गया है, उसके बाद हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो हेडिंग डालूंगा मैं some basic concept of chemistry, some basic concept of chemistry. और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो मैं आपको बता दूं, आज हम एक सरप्राइजिंग टॉपिक लाए हैं जिसमें भैयाओं को दिक्कत होती है और उसका नाम है molecular formula and empirical formula. Most important और मोस्ट क्रूशल टॉपिक है molecular formula and empirical formula. Empirical formula. आज मैं ये भी जो टॉपिक है एम्पेरिकल और molecular formula, इसको ए बी सी से उठाऊंगा और जेड तक खत्म कराऊंगा। कहने का मतलब है आज के बाद आपको ये जो टॉपिक है एम्पेरिकल और molecular formula का, मुझे नहीं लगता किसी भी टर्म के क्वेश्चन करने में दिक्कत आएगी, चाहे आईआईटी के हों, चाहे neet के हों, चाहे बोर्ड के हों। मैं आपको एक चीज पहले ही बता दूं कि emperical formula और molecular formula के क्वेश्चनों में भैयाओं को हमेशा दिक्कत आती है, हमेशा। क्यों? क्योंकि इसका कोई कॉन्सेप्ट आधारित ही नहीं है। लेकिन मैं आज आपको ये वीडियो है, इस वीडियो को खत्म करते तक आपका जो emperical formula और molecular formula का कॉन्सेप्ट होगा टिप्स पर होगा। अब आपको करना क्या है, मेरी जो ये वीडियो है उसको देखने के बाद आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आईआईटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं, बोर्ड के जितने भी बनते हैं इस टॉपिक को ढूंढ के, और neet के जितने भी बनते हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा बिल्कुल। तो आज मैं आपको बात करूंगा molecular formula और emperical formula. तो आप सभी को पता है, जैसे मैं अपने लेक्चर की शुरुआत करता हूं तो कुछ एक रियल लाइफ बेस्ड एग्जाम्पल के जरिए उठाता हूं और कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करता हूं। तो सबसे पहले आज मैं बात कर लूं कि molecular formula एक्चुअल में होता क्या है और emperical formula क्या होता है। तो molecular formula हम लिख लेते हैं कि molecular formula होता क्या है। अगर मैं आपसे बात करूं molecular formula की, सपोज करिए मैं आपसे बोलता हूं ग्लूकोज, तो मुझे बताइए आपके दिमाग में क्या चल रहा है? आपके दिमाग में चल रहा है ग्लूकोज। भाई ग्लूकोज सबको पता होगा, मुझे नहीं लगता आप में से किसी को ना पता हो। तो जैसे ही गुरुजी आपसे ग्लूकोज बोल रहे हैं, सभी बच्चे क्या बोल रहे हैं? गुरुजी बोल रहे हैं C six H twelve O six. तो मैं क्या कहूंगा, जैसे ही मैंने ग्लूकोज बोला आप सभी के दिमाग में क्या आया? आपके दिमाग में ये फ्रेम भरा। एक्चुअल में ये क्या है? ये ग्लूकोज का एक्चुअल फॉर्मूला है और इस एक्चुअल फॉर्मूले को ही मैं क्या कहूंगा? Molecular formula. तो एक्चुअल या एग्जैक्ट चीज एक्चुअल या ओरिजिनल जो भी फॉर्म है फॉर्मूले की, ओरिजिनल एक शब्द में बोल दूं, वही क्या है, molecula formula. मैं जैसे आपको बोल दूं दूसरी कंडीशन molecula formula, इसी को molecula formula बोलते हैं, एग्जैक्ट या ओरिजिनल या एक्चुअल। अब मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे बोल रहा हूं सुक्रोज यानी केन शुगर, तो आपके दिमाग में क्या चल रहा है, सुक्रोज यानी केन शुगर, तो केन शुगर से आपके दिमाग में आएगा गुरुजी बात कर रहे हैं C twelve H twenty two O eleven. तो ये एक्चुअल में है क्या, तो आप सभी को दिमाग में चला इसी, ये क्या है एक्चुअल formula इसका, और एक्चुअल फॉर्मूले को ही गुरुजी क्या कहना चाह रहे हैं, molecula formula. तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत हुई होगी molecula formula को सीखने में। मैंने आज तो रियल फैक्ट एग्जाम्पल लिया बस, जो ग्लूकोज हम क्या करते हैं पानी मिला के इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है, उ-, उसी ग्लूकोज को मैंने आपसे पूछा तो आप सभी का दिमाग किसको इंडिकेट किया, गुरुजी एक्चुअल फॉर्मूले की बात कर रहे हैं, वही क्या है हमारे पास molecula formula. दूसरी बात अगर मैं करूं Emperical formula क्या होता है, तो मैं यहीं पर आ जाता हूं। Emperical formula क्या होता है आपने नोट कर लिया होगा, नहीं तो वीडियो को बैक करें और पॉज करके नोट कर लें। अब मैं बात करूंगा कि molecula formula की जगह emperical formula, emperical formula, emperical formula क्या होता है। तो Emperical formula की बात करूं तो मुझे बताइए ग्लूकोज है तो ग्लूकोज का एक्चुअल formula यानी molecula formula क्या है, C six H twelve O six. अगर मैं आप सभी भैयाओं से पूछूं इस मॉलिक्यूल्स के अंदर कितने एटम्स हैं कार्बन के, तो आप कहोगे गुरुजी ये इंडिकेट करना चाह रहे हैं सिक्स एटम्स ऑफ कार्बन है, तो मैं कहूंगा बिल्कुल सही बात है, सिक्स एटम ऑफ कार्बन। आपसे पूछूं हाइड्रोजन के कितने एटम हैं, आप कहेंगे गुरुजी इंडिकेट करना चाह रहे हैं ट्वेल्व एटम्स ऑफ हाइड्रोजन। मैं आपसे कहूं ऑक्सीजन के कितने एलिमेंट्स हैं, तो आप कहोगे सिक्स एलिमेंट्स, मतलब सिक्स एटम, तो सिक्स एटम ऑफ ऑक्सीजन। मुझे बताइए अगर मैं बात करता, अगर मैं C six H twelve O six molecular formula को इंडिकेट कर रहा हूं, मैं आपको एक शब्द में मैं Emperical formula बोल सकता हूं सिंपलेस्ट फॉर्म, तो मुझे बताइए सिक्स ट्वेल्व सिक्स, तो मैं बोल सकता हूं एक रेशियो दो रेशियो एक। कहने का मतलब है अगर मुझे क्या है डिवाइड कर दूं इसको सिक्स से तो वन टू वन, तो मैं कह सकता हूं Emperical formula क्या है, वो सिंपलेस्ट formula जो molecula formula की जो सिंपलेस्ट फॉर्म है वही क्या है मेरी Emperical formula. कहने का मतलब है C six H twelve O six का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या हो जाएगी, कहने का मतलब है मैं इसको कर दूं कार्बन का एक सी, हाइड्रोजन के दो एच टू, ऑक्सीजन का एक। तो ये क्या हो गया मेरा ग्लूकोज का Emperical formula. तो मुझे नहीं लगता आपका कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर नहीं हुआ हो। क्रिस्टल क्लियर नोट कर सकते हैं इसको अगर समझ में आया, नहीं तो मैं एक और एग्जांपल लूंगा और मुझे नहीं लगता उसके बाद आपको ये समझ ना आया हो। तो दोबारा समझिए, बस ये टर्मों का खेल है। Molecular formula क्या होता है, Emperical formula क्या होता है, दोबारा देखिए अगर नहीं समझ में आता। अब मैं आपको और अच्छे सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के अकॉर्डिंग चलता हूं। तो आप सभी को पता होगी, अगर मैं आपसे बात करूं ईथेन की, तो मैंने बोला ईथेन, मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ये ऑलरेडी सबको पता है। तो अगर गुरुजी आपसे इथेन के बारे में पूछ रहे हैं, आप सभी के दिमाग में आया गुरुजी बोलना चाह रहे हैं दो कार्बन, भाई दो कार्बन। अब मुझे बताइए ईथेन की बात कर रहे हैं गुरुजी, तो कैटेनेशन प्रॉपर्टी शो करता है, हर पर एक हाइड्रोजन लगा दो। तो मुझे बताइए इसको अगर मैं बात करूं, इसको क्या लिख सकता हूं, तो इसको लिख सकता हूं सी टू एस सिक्स। तो ये क्या हो गया एक्चुअल फॉर्मूला। तो मुझे बताइए एक्चुअल फॉर्मूले को ही क्या बोल रहे हैं गुरुजी, एक्चुअल फॉर्मूले को ही मैं बोलना चाह रहा हूं Molecular formula. तो यही क्या है हमारा Molecular formula. अब मुझे बताइए अगर गुरुजी बोले आपसे क्या कि इसका Emperical formula क्या होगा, तो गुरुजी ने आपको बताया था इसका सिंपलेस्ट फॉर्म। तो मुझे बताइए दो रेशियो छह में है, मुझे अगर एक रेशियो तीन कर दूं तो कोई दिक्कत होगी क्या? ना, क्योंकि इसके अंदर टू एटम्स का है carbon, two atoms of carbon है, सिक्स एटम्स किसके हैं? हाइड्रोजन के। तो मुझे बताइए अगर सिंप्लीफाई करूं तो वन एटम कार्बन का बचेगा, थ्री एटम हाइड्रोजन के बचेंगे। तो मुझे बताइए Emperical formula क्या आ जाएगा? Emperical formula आ जाएगा गुरुजी सी एस थ्री। तो मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी, समझ आया होगा, नहीं आया एक और एग्जाम्पल के जरिए मैं समझाता हूं। इथेन। अब अगर मैं बात करूं आपसे तो आगे आ जाइए, आप सभी को पता है, एक और एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं। मैं आपसे बोलते हैं, मतलब गुरुजी आपसे बोलते हैं, आपसे बोल रहे हैं ईथीन की, ईथीन के बारे में। तो मुझे बताइए स्ट्रक्चर तो सबको बनाना आता है, मैथ एथ दो कार्बन की बात कर रहे हैं, अनसैचुरेटेड एक डबल बॉन्ड की बात कर रहे हैं, डबल बॉन्ड से जुटे। मुझे बताइए एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, इसका Molecular formula क्या होने वाला है, एक्चुअल फॉर्मूला? तो आप कहोगे गुरुजी इसका Molecular formula और एक्चुअल फॉर्मूला होने वाला है क्या, सी टू एच फोर। तो क्या हो गया? सी टू एच फोर। ये क्या हो गया इसका एक्चुअल फॉर्मूला। एक्चुअल फॉर्मूला कोई molecula formula बोल दूं, मुझे बताइए सी टू एच फोर में कितने एटम है कार्बन के? टू एटम्स हैं, बिल्कुल टू एटम्स ऑफ कार्बन। मुझे बताइए कितने हाइड्रोजन के एटम्स हैं? Four एटम्स ऑफ हाइड्रोजन। मुझे बताइए इनका सिंपलेस्ट फॉर्मूला क्या होगा? एक और दो, एक एटम कार्बन का, दो हाइड्रोजन के। तो मुझे बताइए Emperical formula क्या निकल के आ जाएगा? तो Emperical formula निकल के आ जाएगा क्या बच्चों? Emperical formula निकल के आ जाएगा बच्चों सी एच टू। तो मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हुई होगी। दो शब्द में समराइज कर देता हूं। Molecular formula जो एक्चुअल फॉर्मूला है हमारे पास और Emperical formula जो सिंपलेस्ट फॉर्मूला है हमारे पास। Crystal clear, please note. अब बच्चों ऐसा भी हो सकता है क्या जो molecular formula है वही Emperical formula हो? बिल्कुल। तो किन किन केसों में, जब मुझे बताओ कोई सिंप्लिसिटी ही नहीं होगी, जिन एटम्स का डिविजिबल, डिविजिबिलिटी ही पॉसिबल नहीं होगी, उस कंडीशन या उस केस में जो molecular formula है वो Emperical formula के इक्वल होगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल ले लेता हूं, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। तो एक पॉइंट लिखता हूं जिसको क्या है आप अपने नोट्स में, मैं पहले बताना भूल गया, सब कॉपी किताब लेके बैठे, मतलब नोट्स बनाए मेरे अच्छे से, तभी आपको बेनिफिट होगा। तो नोट लगाएं और लिखें। क्या लिखें कि जब अगर हमारी जो कंडीशन है अगर डिविजिबिलिटी पर नहीं है, मतलब ये है, जैसे मैं एक एग्जांपल के जरिए बताता हूं, एग्जांपल, एग्जांपल चलने दो। मैंने एक एग्जांपल ले लिया सुक्रोज का। सुक्रोज, जैसे ही मैंने सुक्रोज लिया, कुछ भैया ने अपने आप आंसर दे दिया, गुरुजी बात कर रहे हैं केन शुगर की, बिल्कुल सही सोच रहे हो, केन शुगर बहुत आता है ये। तो केन शुगर क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven. Crystal clear? बिल्कुल। मुझे बताइए अगर इसकी बात करूं ये क्या हो जाएगा केन शुगर या इसका molecular formula? बिल्कुल। अगर मैं इसका Emperical formula लिखवाऊं, मुझे बताइए कितने कार्बन के, कितने एटम्स हैं कार्बन के? ट्वेल्व एटम्स ऑफ कार्बन, बिल्कुल बारह एटम है कार्बन के। मुझे बताइए कितने हाइड्रोजन के एटम है? ट्वेंटी टू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन है, बिल्कुल सही। तीसरी बात करूं तो इलेवन एटम्स ऑफ ऑक्सीजन है। मुझे बताइए यहां पर ट्वेल्व, ट्वेंटी टू, इलेवन, इनको क्या कोई डिविजिबिलिटी स्पेसिफाइड है? नहीं ना। इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख सकता हूं मैं? नहीं लिख सकता। तो मुझे बताइए यही इसका molecular formula है और यही इसका Emperical formula है। तो सुक्रोज का molecular formula भी C twelve H twenty two O eleven है और Emperical formula भी C twelve H twenty two O eleven है। कहने का मतलब है अगर molecular formula है उसकी सिंपलेस्ट फॉर्म Emperical formula है, लेकिन अगर वो डिविजिबिलिटी में ही नहीं है, किसी के डिवाइडेबल में ही नहीं है, तो वो ही एक्चुअल जो molecular formula है वही तो सिंपलेस्ट formula होगा, उसी को मैं Emperical formula करूंगा। इसको नोट में लिखना, कॉन्सेप्ट उनसे समझाया, ये भी समझाना इंपॉर्टेंट था क्योंकि भैया समझ नहीं पाते हैं, इसको भी कर देते ट्वेल्व करके या कुछ करके, क्रिस्टल क्लियर, या इसको इलेवन करते और इसको गड़बड़ सड़बड़ कर देते, कोई दिक्कत नहीं, मुझे नहीं लगता अब आपको कोई दिक्कत हुई होगी। क्रिस्टल क्लियर। अब क्या है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जनरेट करूंगा मैं, यहां से क्वेश्चनों के तौर पर आ जाते हैं, क्वेश्चन कराऊंगा, क्वेश्चन कराने से पहले थोड़े से कॉन्सेप्ट जनरेट करूंगा। सबसे पहले क्या कॉन्सेप्ट जनरेट करूंगा, मैं आपसे बात करूंगा थोड़े से किस, किस, किस दौरे पर के इसके फॉर्मूले क्या होते हैं। जो Emperical formula होता है और molecular formula होता है, इसको लिखते कैसे हैं। तो मैं आपसे बात करूं तो Emperical फॉर्मूले की अगर बात करता हूं मैं फॉर्मूले में, Emperical formula और molecular फॉर्मूले की, तो molecular formula को निकालते कैसे हैं, तो मैं आपसे बात करूं molecular formula यानी एमएफ और Emperical formula, Emperical formula यानी ईएफ। मैं क्या कहता हूं, अगर मैं आपको बात करूं फॉर्मूले की, तो यहां से एक formula आता है, formula आता है molecular formula is equal to empirical formula into N. अब आप कहोगे ये क्या है, ये तो चीजें क्लियर हुई गुरुजी, molecular formula भी क्लियर है, Emperical formula भी क्लियर है, लेकिन ये एन क्या है। अब मैं आपसे बताता हूं कि ये एन किसे इंडिकेट करता है। तो ये एन इंडिकेट करता है molecular formula mass, molecular formula mass upon empirical formula, empirical formula mass, empirical formula mass. ये जो कॉन्सेप्ट है इससे मुझे नहीं लगता आपका कोई भी क्वेश्चन बचेगा। थोड़ा सा बस दिमाग की टैक्टिक्स यूज होंगी और धड़ाधड़ इस कॉन्सेप्ट को गिरा देंगे। कहने का मतलब है एक formula है केवल Emperical formula और molecular formula में, उसी का मॉडिफिकेशन है, उसी का मॉडिफिकेशन है, तब भी भैयाओं से क्वेश्चन टैकल नहीं होते। वो क्यों नहीं होते? मैं जैसे जैसे वीडियो को आगे चलती जा रही है वो आपके डाउटों को क्रिस्टल क्लियर करता जाऊंगा। Molecular formula is equal to empirical formula into N, और एन क्या होता है? Molecular formula mass upon empirical formula mass. जल्दी से लिखिए इसे, फिर अगला कॉन्सेप्ट बताता हूं कि ये है क्या, और एक्चुअल में जब क्वेश्चन कराऊंगा धड़ाधड़ कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर करूंगा कि बात करना क्या चाह रहा हूं। स्टिल क्लियर। तो मैं आपसे बोलूं तो मिटा दूं, बिल्कुल। तो आपने मुझे लग रहा है वीडियो पॉज करके और नोट कर लिया होगा। तो मैं क्या बात करने वाला हूं कि जो molecular formula मास है, emperical formula मास है, कैसे क्या होगा। सपोज करिए अगर मैं क्या कहता हूं, मैंने बोला एक एग्जाम्पल दे दिया मैंने, सपोज करिए मैंने एग्जाम्पल दे दिया ग्लूकोज का ही ले लेता हूं फिर से। ग्लूकोज, ग्लूकोज क्या है आप सभी को पता है, C six H twelve O six, crystal clear. अब मुझे क्या है, मुझे क्या है Emperical formula निकालना है। तो जब Emperical formula पूछेगा निकालने के लिए, तो इसका अब Emperical formula जब पूछ रहा है आपसे तो मुझे बताओ कुछ तो देगा। तो यहां पर सपोज करिए मुझे मॉलिक्यूलर मास दे दिया गया है, वो Emperical, Emperical formula पूछा है। अब मुझे बताइए molecular formula देगा, molecular formula मास, तो molecular formula मास तो मैं यहीं से निकाल लूंगा गुरुजी। तो मैं कह दूं Emperical formula मास दे दे, नहीं एन की वैल्यू निकलवाता हूं पहले, समझ रहे हो कॉन्सेप्ट, एन की वैल्यू निकलवाता हूं। यहां से थोड़ा सा गड़बड़ हो गया कि मैं molecular emperical formula पूछ लिया, उस पर आऊंगा अभी। लेकिन ग्लूकोज का molecular formula दे रखा है, Emperical formula दे रखा है, क्या होगा सी एच टू ओ। अब मुझसे बोल दूं, मैं बोल दूं आपसे एन निकालो, तो मुझे बताइए एन कैसे निकालेंगे। तो आपको एन पता है क्या है, गुरुजी ने बताया था molecular formula mass upon emperical formula mass. मुझे बताइए molecular formula मास कितना हो जाएगा, तो लेके आइए ग्लूकोज को। तो ग्लूकोज क्या है एक्चुअल में, C six H twelve O six. आपको पता है कार्बन कितने हैं, छह, सिक्स इंटू ट्वेल्व, हाइड्रोजन कितने, वन इंटू ट्वेल्व, ऑक्सीजन कितने, सिक्स इंटू सिक्सटीन। तो मुझे बताइए कितना आएगा ग्लूकोज, आप सभी ने पहले से ही जानते हो 180 ग्राम्स आएगा। अब मुझे बताइए ये तो रहा हमारा molecular formula मास, बिल्कुल सही है। मुझे बताइए अगर emperical formula मास की बात करूं, सी एच टू ओ की बात करूं, कितने कार्बन है, तो आप कहोगे कितने कार्बन है, 1, तो वन इंटू ट्वेल्व, कितने हाइड्रोजन है, 2, कितने ऑक्सीजन है, 16। तो मुझे बताइए कितना आंसर आ रहा है, आप कहोगे ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, थर्टी ग्राम। तो मुझे बताइए यहां पर डोनेट कर सकता हूं, तो मुझे बताइए कितना आया, 180 ग्राम अपॉन 30 ग्राम। जब मैं एन की वैल्यू कैलकुलेट करूंगा आप आसानी से बता सकते हैं एन की वैल्यू आ गई 6। अब मैं क्या कह, कह रहा हूं कि एन की वैल्यू अगर आ गई तो आप क्या है Emperical formula molecular formula दोबारा निकाल सकते हो, बिल्कुल। तो मुझे बताओ सी एच टू ओ है, एन आया है सिक्स, तो मुझे बताइए फिर से मैं इसी को इंडिकेट कर दूं। इसको सबसे पहले आप लिख लीजिए एन की वैल्यू कैसे पहुंचे। molecula formula मास निकाल लिया, emperical formula मास निकाल दिया, एन की वैल्यू दे रखा है, क्रिस्टल क्लियर। अब एन की वैल्यू दे दे तब कैसे निकालेंगे, तो आप पहले इस क्वेश्चन को कर लीजिए। ये बस कॉन्सेप्चुअल टाइप है, इन क्वेश्चनों से ही आपकी क्या है क्रिस्टलिटी होगी कॉन्सेप्ट में। तो अभी मैं बिना भूले हुए इसी क्वेश्चन को कंटिन्यू करता हूं। अब मैं इसमें लिख देता हूं कि एन की वैल्यू है, सी एस टू है नहीं। कहने का मतलब है एन दे रखा है हमें सिक्स, क्या दे रखा है सिक्स। मैं पहले उससे स्टार्ट करने वाला था हालांकि, लेकिन मैंने क्या किया इससे कर लिया, कैसे भी कर लो लेकिन इससे ज्यादा समझ में आएगा। अब ये कर दिया मैंने, emperical formula पूछ रहा है, तो मुझे बताइए आपके पास है कॉन्सेप्ट? बिल्कुल। तो आप क्या कहोगे, molecular formula is equal to empirical formula into N. मुझे बताइए कोई दिक्कत है क्या? molecular formula कितना है, C six H twelve O six, यही है। Emperical formula into N कितना है सिक्स। मुझे बताइए इनटू में सिक्स है, अपॉन में ले जाऊं, कोई दिक्कत? नोट करने के बाद ले जाना। मुझे बताइए सिक्स जब डिविजिबिलिटी में चला गया तो ये क्या बच गया वन, ये क्या हो गया टू, ये क्या हो गया वन आ गया। मुझे नहीं लगता आपका कोई भी कॉन्सेप्ट ढीला रह गया होगा। धड़ाधड़ क्वेश्चन लाओगे कुछ भी गायब कर देगा, दो सेकंडों में चुटकी बजाते क्वेश्चन सॉल्व होगा। Crystal clear. अब मैं आपको थोड़े से और कॉन्सेप्ट बिल्ड करता हूं जो क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी रहती है, लेकिन उससे पहले इसी टॉपिक पर एक दो क्वेश्चन और करा देता हूं। क्या कंडीशन है, क्या बोलना चाह रहे हैं। तो क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं, मैं आपके लिए क्वेश्चन लाया हूं थोड़े से और सीधे सीधे हम कॉन्सेप्ट को समझेंगे। A compound contain, a compound contain, इन बिना क्वेश्चनों के इनकी नींव नहीं रखी जा, जा सकती इन कॉन्सेप्टों की। A compound containing, a compound containing 80% carbon and 20% hydrogen. Find empirical formula of compound. Find empirical formula of compound. दो सेकंड का क्वेश्चन है, कुछ है नहीं, बस एक टैक्टिक समझिए और धड़ाधड़ क्वेश्चन हिलाइए। तो क्या कंडीशन है, अब थोड़ा सा नया सा क्वेश्चन दिख रहा होगा, कुछ नहीं, ऐसे ही क्वेश्चन आते। कंपाउंड है, उसमें 80% कार्बन है और 20% हाइड्रोजन है। सबसे पहले क्या लिखूंगा मैं, परसेंटेज ऑफ, सबसे पहले लिखूंगा परसेंटेज ऑफ कंपोनेंट या एलिमेंट। तो मुझे बताइए सबसे पहले कितना है, कार्बन का 80% है, और हाइड्रोजन का 20% है। अब मुझे क्या लिखना है, इसके बाद एक लाइन खींचिए आप, यही अप्रोच आपको सॉल्व करना है। मैं क्या कहूंगा, मोलर मास ऑफ एलिमेंट, जो भी मोलर मास है, तो मुझे बताइए कार्बन का मोलर मास कितना है, आप सभी को पता है 12, हाइड्रोजन का कितना है आप सभी को पता है 1। मैं क्या कहूंगा फिर अगला कंटेंट आपको क्या करना है, percentage of element upon molar mass, ये आपको कहानी दोहरानी है। मुझे बताइए 80 अपॉन क्या हो जाएगा 12, यहां से क्या हो जाएगा 20 अपॉन 1, तो ये क्या आ रहा है, आ जाएगा 12, बारह, बारह पंजे सवा बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह छिंग बहत्तर सिक्स, तो बारह छिंग बहत्तर तो आठ, फिर से सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, ये कंडीशन आ जाएगी, यहाँ पर 20 आ जाएगा। मुझे बताइए कौन सा छोटा है, सिंपलेस्ट रेशियो ले जाऊं तो मुझे बताइए six point six upon six point six, one आएगा लगभग, ट्वेंटी अपॉन सिक्स पॉइंट सिक्स, ये कितना आएगा लगभग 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 3 के आसपास आएगा। तो मुझे बताइए आपने कंसीडर कर लिया सी के कितने एटम्स आए, एक, हाइड्रोजन के कितने आए 3। तो मुझे बताइए Emperical formula निकाल लिया आपने, कितना सिंपल क्वेश्चन बना दिया। हर क्वेश्चन में यही अप्रोच लगानी है आपको, कभी भी परसेंटेज में क्वेश्चन हो और रेशियो में हो, हमेशा याद रखना है सबसे पहले परसेंटेज ऑफ एलिमेंट रखो, देन molecular mass क्या है उसका, सबसे पहले तो देखो ये 100% है कि नहीं है, देन molecular mass देखो, then percentage of element upon molar mass देखो, सिंपलेस्ट रेशियो से डिवाइड कर दो। अगर ये सीधा सीधा मिलता है वही हमारा क्या होगा, Emperical formula। क्रिस्टल क्लियर, सभी बच्चे नोट करो, आगे और अच्छे से अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं और कॉन्सेप्ट भी है, फिर क्वेश्चन और बढ़ेंगे आगे आगे। क्रिस्टल क्लियर, नोट करो इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट था। अब मैं आपसे बात करूंगा दूसरा क्वेश्चन की, सेम कॉन्सेप्ट पर है दूसरा क्वेश्चन, इसको आप सभी टैकल करेंगे, मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत होगी। A compound contain 90% carbon and 10% hydrogen. Find empirical formula. A compound contain a compound contain 90% carbon and 10% hydrogen. Find empirical formula.
जल्दी से विद इन सेकंड उड़ा दीजिए फॉर क्वेश्चन को। कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, पिछले वाले कॉन्सेप्ट की तरफ जाइए। तो फिर से मैं आपको बता दूं, आपको इतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दूंगा, इतना कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर करा दूंगा, रट जाएगा। फिर से बोल दूं, परसेंटेज ऑफ एलिमेंट, तो मुझे बताइए कार्बन का कितना है, तो कार्बन का परसेंटेज ऑफ एलिमेंट कितना है, 90%। हाइड्रोजन का कितना है, 10%। तो मुझे बताइए परसेंटेज ऑफ एलिमेंट है आपके पास, बिल्कुल। मुझे बताइए मॉलिक्यूलर मास क्या होगा, मॉलिक्यूलर मास होगा कार्बन का 12 और हाइड्रोजन का कितना होगा, 1। अब क्या करना है, जो परसेंटेज ऑफ एलिमेंट है उसको डिवाइड कर देना है मोलर मास से। तो मुझे बताइए कितना आ जाएगा, 90 अपॉन 12, 10 अपॉन 1। तो मुझे बताइए कितना आ गया, बारह छिंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, सेवन पॉइंट अब सिक्स जीरो हो गया, बारह पंजे साठ, फाइव, तो फाइव, सेवन पॉइंट फाइव आंसर आ गया, इधर 10 आंसर आ गया। तो मुझे बताइए ये कैसा नंबर आ रहा है, एक्चुअल में ये कैसा है, पॉइंट और बीच में पड़ा हुआ है। तो मुझे बताइए मैं ऐसे पॉइंट, इसको मैं क्या कह सकता हूं, अगर सिंप्लीफाई करूं तो मैं इसको सिंप्लीफाई करूं तो इसको ये बोल सकता हूं ये 3 है ये 4 है, तो बिल्कुल बोल दूंगा। तो मुझे बताइए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो फॉर्मूला हो जाएगा C three H four, crystal clear empirical formula. क्यों? क्योंकि आपको पता है 7.5 से डिवाइड करना था आपको, 7.5 यहीं से निकलवा दिया था मैंने हालांकि, लेकिन मैं आपको पूरा बता देता हूं, सी थ्री एच फोर ही आएगा। जो समझ गए होंगे, जो भैया समझ, समझदार होंगे, क्यों 7.5 आया, 10 आया। मुझे बताइए फिर इसके बाद सिंपलेस्ट, सिंपलेस्ट वैल्यू से डिवाइड करना है, तो seven point seven point five one, ten upon seven point five कितना हो गया, फोर अपॉन थ्री। तो मुझे बताइए क्या आया formula, C H four upon three. आपको पता है ये 1 है, इधर चला जाएगा C three H four, crystal clear, यही आया, आया अच्छे से। तो मुझे नहीं लगता आपको इस कॉन्सेप्ट को समझने में कोई दिक्कत हुई होगी। अब थोड़ा सा मैं क्या कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट या फॉर्मूले का ट्रेंड बढ़ाऊंगा, क्या कंडीशन है, क्या कैसे है, क्या कंडीशन आएगी। कुछ नहीं है, आपको अगर कॉन्सेप्ट आता है आप अच्छे से करके ले जाओगे उस कॉन्सेप्ट, उस क्वेश्चन को, और नहीं आता तो कुछ नहीं होगा। तो मुझे नहीं लगता आपको दिक्कत होगी। और यही क्वेश्चन क्या है, थोड़े थोड़े चेंज करके क्वेश्चन बारी बारी आ रहे हैं हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। तो क्या क्वेश्चन है, क्या कंडीशंस है, क्या होने वाली हैं चीज़ें, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो क्या फॉर्मूला है, If a compound contain, question 3, in a compound, सारे भैया वीडियो को पॉज करेंगे देन सॉल्व करेंगे इस कॉन्सेप्ट को, क्वेश्चन को अच्छे से होगा। In a compound 32.28% sodium comma 22.57% sulphur comma 45.05% oxygen. Find empirical formula. एक और क्वेश्चन दे दिया, मुझे लग नहीं रहा था क्योंकि आप सभी का क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा। जितने आप कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन निकाल लोगे उतने ज़्यादा आपको कंटेंट क्रिस्टल क्लियर होगा। तो इसको आप करिए, ये फाइनल क्वेश्चन है, उसके बाद मैं आपके कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा, देन क्वेश्चन कराऊंगा। फिर से आपको वही चीज़ है, गुरुजी ने बोला था परसेंटेज ऑफ एलिमेंट लिख लो सबसे पहले। तो मुझे बताइए क्या लिखोगे? आपको पता है कंपाउंड में तीन एलिमेंट हैं, सोडियम भी है, सल्फर भी है और ऑक्सीजन भी है। सोडियम कितना परसेंटेज है? 32.28% या 32.28%। सल्फर कितना है? 22.57%। तीसरा पॉइंट में तो आपको क्या करना है, अच्छी सावधानी से आपको क्वेश्चन करना है। तो 45.05%। अब आपको पता है molecularsmass कितना होता है, मोलर मास क्या होता है। तो सोडियम का मोलर मास कितना होता है आप सभी को पता है 23। सल्फर का कितना होता है आप सभी को पता है 32। ऑक्सीजन का कितना होता है आप सभी को पता है 16। देन इसके बाद क्या होगा आपको पता है परसेंटेज ऑफ एलिमेंट को डिवाइड कर देंगे मोलर मास से। यही कॉन्सेप्ट आप याद रख लेना बस। तो मुझे बताइए 30.28 अपॉन 23 आ गया, यहाँ कितना आ गया 22.57 अपॉन 32 आ गया सल्फर के लिए। ऑक्सीजन के कितना आ गया ऑक्सीजन के लिए 45.05, 45.05 अपॉन 16। तो मुझे बताइए यहाँ से वैल्यू निकाल लेंगे, आप कैलकुलेट करिए। मैं अपने क्वेश्चन मैं आपको करके लाया हूँ तो मैं यहीं से डायरेक्ट बता देता हूँ। तो इसकी वैल्यू आएगी लगभग 1.5 अप्रॉक्स में आएंगी वैल्यू, इसकी वैल्यू आएगी लगभग 0.7 और इसकी वैल्यू आएगी लगभग 3। अब आपको पता है सिंपलेस्ट रेशियो से क्या कर देता हूँ, डिवाइड। तो मुझे बताइए 1.5, 0.7 और 3 में से सबसे छोटा कौन है, 0.7। तो मुझे बताइए कोई दिक्कत है, इससे सभी को क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा। तो मुझे बताइए कितना आ रहा है, मुझे बताइए सात दूनी चौदह होता है तो ये कितना हो जाएगा लगभग लगभग 2 के अप्रॉक्स, ये कितना है 1 के अप्रॉक्स, ये कितना है सात चौक अट्ठाईस, चार के अप्रॉक्स। तो मुझे बताइए क्रिस्टल क्लियर होते हुए नजर आ रहा है, Na के कितने एटम्स आए? दो। सल्फर के कितने एटम आए? एक। ऑक्सीजन के कितने एटम आए? चार। तो मुझे बताइए Emperical formula आ गया? बिल्कुल। क्या लिख दूंगा? Emperical formula क्या आया? मैं लिख दूंगा एन ए टू एस एक और O four, N A two S O four. तो crystal clear N A two S O four. मुझे नहीं लगता आपको इस कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत, इस कॉन्सेप्ट को समझने में कोई दिक्कत आई होगी। तीन फॉर्मूले, तीन क्वेश्चन मैंने कराए। सबसे पहले आपको क्या करना है, परसेंटेज ऑफ एलिमेंट लिखना है, देन उसका मॉलिकुलर मास या मोलर मास लिखना है, परसेंटेज ऑफ एलिमेंट को मोलर मास से डिवाइड कर देना है, देन जो भी आंसर आ रहा है उसको सिंपलेस्ट रेशियो से डिवाइड कर देना है। जो भी एटम्स आएंगे वो उसके सिंपलेस्ट रेशियो में होंगे और उनको उनके आगे इंडिकेट कर देना है। Then empirical formula solve. Crystal clear आया अच्छे से। अब आ जाते हैं आगे। क्वेश्चनों में कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती चली जाती है। इस लेवल के क्वेश्चन तो भैयाओं से हो जाते हैं, लेकिन बात हम करेंगे थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चनों की, जिनमें क्या है भैया गड़बड़ाते हैं और भैयाओं से ज़्यादातर आईआईटी neet वगैरह में यही क्वेश्चन आते हैं और गलत हो जाते हैं। समझ गए? तो क्या हम कॉन्सेप्ट डेवलप करेंगे, कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे, तो अभी मैं थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट दूंगा, देन उसके बाद हम क्रिस्टल क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपसे तो सीधी सी बात है, वही फॉर्मूला मैं लिख लेता हूं पहले तो। तो किसकी बात करी है मैंने? फॉर्मूले की। तो मुझे बताइए क्या है, आपको मैंने बोला था molecular mass, molecular formula, molecular formula किससे डोनेट करूंगा? एमएफ से। ये लिखना इंपॉर्टेंट है Emperical formula, क्योंकि फॉर्मूले को याद करना है तो चीजें पता होनी चाहिए। एब्रीविएटेड फॉर्म में अगर फॉर्मूले को लिखोगे तो आसान रहेगा। मुझे बताइए कि कौन कौन से फॉर्मूले लिखे थे आपके गुरुजी ने आपके लिए? तो ये दो फॉर्मूले लिखे थे। गुरुजी ने लिखा था molecular formula is equal to empirical formula into N. अब आपके गुरुजी ने एक और फॉर्मूला लिखा था, एन क्या होता है? एन होता है molecular formula mass upon empirical formula mass. कोई दिक्कत? और इन पर क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे। अगर एन दिया है Emperical formula पूछ लेगा, Emperical formula, एन दिया है molecular formula, कुछ भी अल्टरनेटिव्स करके क्वेश्चंस लाए जा सकते हैं। अब क्या है, क्वेश्चन में क्या करता है, कभी-कभी क्या है वेपर डेंसिटी गिवन कर देता है और क्वेश्चन को पूछता है। तो वेपर डेंसिटी दे देगा, देन Emperical formula और मॉलिकुलर एक्स दे देगा, वाई दे देगा, जो भी दे देगा, और देन पूछेगा Emperical formula क्या होगा। तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि भैयाओं को क्या है वेपर डेंसिटी का रिलेशन पता नहीं होती। हालांकि अगर मैं एक शब्द में बताना चाहूं तो वेपर डेंसिटी का मॉलिकुलर मास से एक रिलेशन होता है, molecular mass is equal to molecular mass is equal to vapour density into two.
या vapour density is equal to molecular mass upon two, तो V D into two. लेकिन मैं आपको ये आया कैसे इस तक पहुंचाऊंगा, तो सबसे पहले आप डायरेक्ट नोट कर लीजिए, अगर क्वेश्चन आता है वेपर डेंसिटी क्वेश्चन में दिया गया है, Emperical formula तक कैसे पहुंचे, तो मैं कहूंगा molecular, molecular mass is equal to हो जाता है vapour density into two. Vapour density जो भी है इंटू टू करके molecular mass निकाल सकते हैं, वैल्यू पुट करके Emperical formula आ जाएगा। मैं क्वेश्चन कराऊंगा, हालांकि कौन से ट्रेंड पर आते हैं, लेकिन पहले ये बता दूं कि वेपर डेंसिटी और molecular mass का जो रिलेशन है वो कैसे आया। तो सीधी सी बात करूं, आप सभी को आइडियल गैस इक्वेशन का अंदाजा होगा, तो मैं कहूंगा बिल्कुल। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं आइडियल गैस इक्वेशन का आपको अंदाजा है, उससे पहले आपको मैं बात करूं रिलेटिव डेंसिटी। आपसे अगर मैं एक शब्द में पूछूं रिलेटिव डेंसिटी क्या होती है, तो अगर आपको नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं है, आती है तो अच्छी बात है। तो रिलेटिव डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है density of substance upon density of hydrogen. कहने का मतलब है किसी भी अन्य कोई भी जो भी डेंसिटी किसी भी सब्सटेंस की निकलवा रहे हैं, कोई भी सब्सटेंस हो सकता है, substance upon, upon of density upon density of hydrogen. याद रखना ये चेंज हो सकता है भाई, ये कार्बन हो सकता है, हाइड्रो कार्बन हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई भी सब्सटेंस, लेकिन डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन हमेशा आएगी अगर वो रिलेटिव डेंसिटी का कॉन्सेप्ट है। ये हमेशा जैसे कांस्टेंट को चेंज नहीं कर सकते, रिलेटिव डेंसिटी के फॉर्मूले में डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन को चेंज नहीं कर सकते, तो density of density of substance upon density of hydrogen ही आएगा। अब यहां से ये आपको समझ आया हो तो मैं थोड़ा सा और आगे पूछना चाहूंगा आपसे कुछ। तो इस फॉर्मूले को लिख लीजिए, रिलेटिव डेंसिटी क्या होता है, जिन भैयाओं को पता है कोई दिक्कत नहीं है, नहीं पता density of substance upon density of hydrogen, ये हमेशा जमा हुआ है, डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन हमेशा नीचे आएगी। अब मैं आपसे कहूंगा, आपसे एक शब्द में पूछना चाह रहा हूं, आप सभी को आइडियल गैस पता है क्या होती है? तो मुझे नहीं लगता साइंस के बच्चों को आइडियल गैस के बारे में अंदाजा नहीं है, और नहीं भी है तो कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। मैं आपको बता दूं आइडियल गैस की जो इक्वेशन होती है वो होती है P B is equal to N R T. यहां से मैं एक रिलेशन डेवलप करूंगा और molar mass is equal to vapour density into two के फॉर्मूले को निकाल दूंगा। तो सबसे पहले मुझे बताइए, P प्रेशर है, V वॉल्यूम है, N मोल्स है, R रेट कांस्टेंट है या गैस कांस्टेंट है, T टेम्परेचर है। तो मुझे बताइए, आप सभी ने एक चीज पढ़ी है मैं कहूंगा एन क्या होता है, आप सभी ने पढ़ा है given mass upon molar mass, ये पढ़ा है आपने बिल्कुल। मुझे बताइए इसको W अपॉन M बोल देता हूं, तो मुझे बताइए इस इक्वेशन में पुट कर दूं एन की जगह W अपॉन M तो कोई दिक्कत है? तो मैं कहूंगा नहीं बिल्कुल। तो गुरुजी ये कहना चाह रहे हैं PV is equal to N की जगह क्या बोलना चाह रहे हैं, W M R T, यही बोलना चाह रहे हैं। मुझे बताइए अगर मैं M को ऊपर ले जाऊं, V को नीचे ले जाऊं तो कोई दिक्कत? तो ये क्या हो जाएगा, P M is equal to W upon V R T, ये हो जाएगा। मुझे बताइए W upon M V R T, अब मुझे बताइए W अपॉन वी डेंसिटी क्या होती है? तो डेंसिटी गुरुजी ने बताया था मास पर यूनिट वॉल्यूम होती है। तो मुझे बताइए गुरुजी डेंसिटी को ये बोल सकते हैं? बिल्कुल। तो मुझे बताइए यहाँ से फॉर्मूला आता नजर आ रहा है, density is equal to P M upon R T, इसको नीचे ले जाऊंगा तो डेंसिटी को हम रो से डोनेट करते हैं, ये रो का सिंबल है रो, तो रो आ गया P M upon R T. तो मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। सबसे पहले आप इसको लिखना P V is equal to N R T. थोड़ा सा मैं एलेबोरेट कर देता हूँ फिर आऊँगा। तो आपने ये नोट कर लिया, अच्छी बात है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा से नोट करिए। स्टिल क्लियर? थोड़ा बड़ा हो गया था। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपसे, आपको बता दूं आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है। तो आइडियल गैस इक्वेशन होती है, आइडियल गैस इक्वेशन, तो आइडियल गैस इक्वेशन होती है PV is equal to N R T. अब आपके गुरुजी ने बताया था इस चैप्टर के सम बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ chemistry में, ये क्या है, प्रेशर है, ये क्या है, वॉल्यूम है, ये नंबर ऑफ मोल्स है, ये रेट कांस्टेंट है या गैस कांस्टेंट, ये टेम्परेचर है, ये मोल है। तो मोल क्या होता है, गुरुजी ने कहा था तीन फॉर्मूले थे, मास या वेट की फॉर्म में कौन सा फॉर्मूला था, तो गुरुजी ने कहा था given mass upon molar mass, तो W अपॉन एम लिख सकता हूं बिल्कुल। अब मैं क्या कहूं, इसको पुट कर दो, तो PV is equal to N की जगह क्या लिख दूं, W upon M into R T. Important है ये समझना। मुझे बताइए अगर मैं आपसे बात करूं, अगर मैं इसको मास को ऊपर ले जाता हूं, वॉल्यूम को नीचे ले जाता हूं, तो कोई दिक्कत है ना, P M is equal to W upon V R T. मुझे बताइए given mass upon volume, density क्या होती है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो मुझे बताइए डेंसिटी को रो से इंडिकेट करता हूं, क्या लिख सकता हूं, P M is equal to rho R T. अब मुझे बताइए रो क्या हो जाएगा, P M upon R T. मुझे बताइए प्रेशर को कांस्टेंट कर दूं, रेट गैस को कांस्टेंट कर दूं, टेम्परेचर को कांस्टेंट कर दूं, तो रो क्या आ जाएगा, डेंसिटी।
मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या मास के इक्वल? तो मैं क्या कहूँगा, अब मुझे बताइए दोबारा से, मैं आपको ये आपको समझ में आया क्रिस्टल क्लियर कि डेंसिटी का मास से क्या रिलेशनशिप है? तो डेंसिटी का मास से डायरेक्टली रिलेशनशिप है। अगर डेंसिटी बढ़ाऊंगा मास बढ़ेगा, डेंसिटी घटाऊंगा मास घटेगा। इसको नोट करो। और फिर से मैं लौट रहा हूं रिलेटिव डेंसिटी के कॉन्सेप्ट पर, फॉर्मूले पर। तो मुझे बताइए रिलेटिव डेंसिटी क्या बताया था मैंने? तो मैंने बताया था रिलेटिव डेंसिटी क्या होता है, गुरुजी बोल रहे थे रिलेटिव डेंसिटी होता है density, relative density, relative density is equal to density of substance upon density of hydrogen. तो मुझे बताइए डेंसिटी को मैंने किस किस स्पेसिफाइड किया है? मास के। तो मुझे बताइए रिलेटिव डेंसिटी क्या हो गया? रिलेटिव डेंसिटी हो गया डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस, या फिर मैं बोल सकता हूं डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस की जगह mass of substance, mass of substance, density of hydrogen. मुझे बताओ क्या बोल सकता हूं? मास ऑफ हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन का मास कितना होता है? वन इंटू टू। तो मुझे बताइए क्या फॉर्मूला आ गया? रिलेटिव डेंसिटी और वेपर डेंसिटी, इसी को वेपर डेंसिटी बोलता हूं। M of substance is equal to कितना है भाई? ये तो फिक्स होगी, सब्सटेंस चेंज होगा, इसको मैं लिख दूं टू। तो मुझे बताइए क्या नजर आ रहा है? M is equal to relative density को वी डी लिख दूं तो vapour density into two. Crystal clear, note करें अच्छे से, वेपर डेंसिटी रिलेटिव डेंसिटी एक ही बात होगी अगर मैं हाइड्रोजन की रिस्पेक्ट में लूं। वेपर हाइड्रोजन गैस है एक तरीके से, तो उड़ने की क्षमता रखता है, इसलिए तो molecular mass is equal to vapour density into two. इसके लिए पूरा कॉन्सेप्ट था, ये कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट है, नहीं तो क्वेश्चन नहीं हिलेंगे। हालांकि मैंने फॉर्मूला भी बता दिया था फॉर्मूला, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट था। और ये कॉन्सेप्ट जब भी क्रिस्टल क्लियर होगा जब आपका आइडियल गैस इक्वेशन क्रिस्टल क्लियर है। हालांकि स्टेट ऑफ मैटर पांचवा चैप्टर जब पढ़ाऊंगा जब क्रिस्टल क्लियर करूंगा, लेकिन मुझे नहीं लगता अब भी आपसे कोई दिक्कत होगी। क्रिस्टल क्लियर, आप इस सबको मिटा सकते हैं और अब हम आपको क्वेश्चन कराएंगे। तो अब जो भी है, अब यहाँ से लेक्चर को मैं समापन करूंगा इन क्वेश्चंस के बाद, लेकिन मुझे नहीं लगता अब आपसे एक आध एक भी क्वेश्चन ऐसा रहेगा जो ना बने। क्रिस्टल क्लियर, तो क्या-क्या कंडीशन करेंगे, क्या-क्या खेलेंगे, धड़ाधड़ क्वेश्चन हिलाएंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन लाया हूं, तो क्वेश्चन नंबर कौन सा है, शायद चौथा है, देख लेना और कोई हो तो। In a compound, in a compound, कोई कंपाउंड है जिसमें 40% कार्बन है, एज इट इज क्वेश्चन आ जाते हैं, बस परसेंटेज वगैरह चेंज होता है। 6.6% हाइड्रोजन, इसी कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आता है वेपर डेंसिटी वाले पे, उसको हल्के में ला लें। 53.54 percentage of oxygen is present. किसी कंपाउंड में इतना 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 एटम्स का परसेंटेज प्रेजेंट है। Calculate empirical formula, short form में ही लिख लेता हूं, अब आपको याद हो गई होगी। Calculate the empirical formula if vapour density या रिलेटिव डेंसिटी, मैं बता रहा हूं रिलेटिव डेंसिटी को वेपर डेंसिटी कर लेना एक ही बात है, क्योंकि हाइड्रोजन है। 30। Calculate the molecular formula, calculate करना है हमें moleccular formula, कुछ नहीं है। अगर आपको कॉन्सेप्ट आते हैं, पूरा वीडियो देखा है, ए बी सी डी मैंने बताई है इस कॉन्सेप्ट की, आप धड़ाधड़ कर दोगे। नहीं आता आपसे कुछ नहीं बनेगा। क्रिस्टल क्लियर, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होगी। देखो चुटकी बजाते सॉल्व कर दूंगा। सबसे पहले वही सिनेरियो, वही कंडीशन, कंपाउंड है, 40% कार्बन है, 6.6 हाइड्रोजन है, इतना है, वेपर डेंसिटी आपको दे रखा है, सब चीज आपके पास है। Emperical formula भी कैलकुलेट करना है और moleccular formula भी। सबसे पहले करें परसेंटेज ऑफ एलिमेंट्स, आ जाइए एक एक करके स्टेप करेंगे। परसेंट सबसे पहले Emperical formula निकालना है। मुझे बताइए कार्बन है आपके पास कितना, 40%। फर्स्ट, सेकंड आपके पास हाइड्रोजन है, बिल्कुल है, 6.66%। तीसरा आपके पास ऑक्सीजन है, बिल्कुल, कितना है, 53.54%। मुझे बताइए सेकंड कॉलम, आप सभी को रट जाना चाहिए, मोलर मास की बात करते थे गुरुदेव, मोलर मास लिख दिया। कार्बन का कितना मोलर मास होता है, 12, टिप्स पे होना चाहिए 1, हालांकि इस पे वीडियो बना दूंगा 16। क्रिस्टल क्लियर। अब क्या किया था, परसेंटेज ऑफ एलिमेंट को मोलर मास से अपॉन कर दिया गया था। मुझे बताइए कितना आ जाएगा कार्बन के लिए, 40/12, हाइड्रोजन के लिए 6.66 अपॉन 1, ऑक्सीजन के लिए तिरपन पॉइंट चौवन अपॉन सिक्सटीन, सॉरी गलत हो गया, तिरपन पॉइंट चौवन अपॉन सिक्सटीन। क्रिस्टल क्लियर। मुझे बताइए कितना आंसर आ जाएगा, ट्वेल्व थ्री जा thirty six four zero three point three three. Crystal clear. Six point six six, ये कितना हो जाएगा, सोलह ती अड़तालीस, ये भी 3.33 के लगभग अप्रॉक्स में ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पहले ही बता चुका हूँ। चौथे नंबर पर क्या करते हैं भैया, इसको सिंपलेस्ट रेशियो जो भी है उससे डिवाइड, तो 3.33 और six point zero, जी, six point zero six six में से कौन सा, 6.66 में कौन सा छोटा है, 3.33 करो, 6.66 अपॉन 3.33, Three point three three upon three point three three. मुझे बताइए सिंपल रेशियो आ गया वन टू वन। तो मुझे नहीं लगता पहला कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा आपको। तो मुझे बताइए कार्बन कितना है? एक। हाइड्रोजन कितना है गुरुदेव? दो। ऑक्सीजन कितना है गुरुदेव? एक। तो मुझे बताइए Emperical formula आया, Emperical formula आया गुरुदेव C H two O. Crystal clear, इसको बांध लो और अब आगे चलते हैं। आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन, ये पांच नंबर का क्वेश्चन हो जाता है, बोर्ड में आएगा तो। Vapour density is thirty, then molecular formula. तो आ जाइए अब, तो Emperical formula हमने निकाल लिया, इसको मैं रब कर सकता हूं। आपको क्या वीडियो को पॉज करना है और नोट करना है, नहीं मुझे लगता नहीं है आपसे नहीं निकला हो, ऐसी नौबत ही नहीं आएगी। क्रिस्टल क्लियर। अब जैसे ही हमारे पास Emperical formula आया, मुझे बताइए Emperical formula मेरे पास है, अब मेरे पास वेपर डेंसिटी है, मुझे बताइए molecular formula मतलब molecular mass is equal to क्या होता है, vapour density into two. Vapour density thirty है तो ये मॉलिक्यूलर फॉर्म, molecular mass कितना आ गया, molecular mass आ गया आपका सिक्सटी। मुझे बताइए molecular mass इतना है, मतलब molecular formula mass है, इसी को molecular formula mass बोल दूंगा, कितना है सिक्सटी ग्राम्स। अब मुझे बताइए Emperical formula है आपके पास, Emperical formula mass निकाल लूंगा, बिल्कुल। कितने कार्बन है, चुटकियों में जितना आपको कॉन्सेप्ट बताया उसी को लेके चल रहा हूं। कितना है, एक, बारह, दो हाइड्रोजन है टू, ऑक्सीजन सिक्सटीन, कितना हो गया थर्टी। तो मुझे बताइए Emperical formula mass कितना हो गया थर्टी। मुझे बताइए यहां से एन की वैल्यू नहीं निकाल लोगे आप तो आप कहोगे बिल्कुल गुरुदेव। मुझे बताइए एन क्या होता है, molecular formula mass upon empirical formula mass, empirical formula mass. मुझे बताइए कितना है molecular formula mass sixty, empirical formula mass thirty. मुझे बताइए कितना आ गया टू। क्रिस्टल क्लियर, एन की वैल्यू आ गई टू। मुझे बताइए Emperical formula है मेरे पास, molecular formula एन की वैल्यू आ गई टू। मुझे बताइए अब molecular formula नहीं आ जाएगा तो इधर देखिए, मुझे बताइए क्या हो गया, N is equal to empirical molecular formula, molecular formula upon empirical formula. Empirical formula है एन है, तो मुझे बताइए molecular formula कितना आ गया, N into empirical formula, N कितना है टू, Emperical formula क्या है सी एच टू ओ, तो मुझे बताइए क्या आ गया C two H four O two. Crystal clear concept, पांच नंबर का कॉन्सेप्ट थोड़ी सी देर में उड़ा दिया गुरुजी ने, ऐसे ही आप भी उड़ा दोगे। कॉन्सेप्ट की नींव है बस, मुझे नहीं लगता आपको कोई भी दिक्कत हुई होगी। Crystal clear, C two H four O two. Please note.